हलो फ्रेंज आज में आपके लिए बहुत ज़्यादा टेस्ट एकदम कुरकुरा नास्ते की रेस्पी लेकर नाश्ते की रेस्पी लेकर नाश्ते की रेस्पी लेकर नाश्ते की रेस्पी लेकर नाश्ते की रेस्पी बहुत ज़्यादा आसान है और इस नास्ते की रेस्पी बास लाने की बिल्कुल भी जुरत नी घर पर रख़ए चीजों से आप इस नास्ते को बना के त्यार कर सकते हैं यह नास्ता बहुत ही टेश्टी बहुत ही कुरकुरा सा बनता एक बार आपने इस नास्ते को बना लिया तो यह नास्ता आपका जुरूर फैवरेट होने वाला ह अगर आपको याज की रेस्पी आच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलीगा तो चलिए फ्रेंट बनाना सुरू करते हैं इस रेस्पी को बनाने के लिए मैंने आपे चार कच्छी आलू का इस्तमाल किया है आज का जो फ्रेंट नास्ता है वो बहुत ज़्यादा डिफ्रेंट है और बहुत ज़्यादा टेश्ट और मज़ेदा नास्ता बनता है तो सबसे पहले यहाँ पे आलू को आपको अच्छे से ग्रेट कर लेना है तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड मैंने आलू को ग्रेट कर रहे तो इसके लच्छे बहुत ही पतली-पतली से हैं इसे नास्ता बहुत ही ज़्यदा कुरकुरा सा बनता है तो फटा-फट मैं यहाँ पे आलू को अच्छे से ग्रेट कर लूँगी देख सकते हैं बहुत ही clean इसके लच्छे देख रहे हैं तो इस लच्छे को पानी में ऐसे डाल दीजीगा ताकि लच्छे काले ना पड़े तो बस आब हम चलते हैं इस नास्ते को बनाना सुरू करते हैं यह नास्ता बहुत ही tasty बनता है तो इस नास्ते को बनाने के लिए मैंन करेंगे इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे इने हलका सा भून लेते हैं तो मैं यहां पे कोई जादे मसाले का यूज बिल्कुल भी नहीं करूं जो नॉर्मली हर किसी के पास अब ले पहले उसे ही आप इस्तिमाल कर सकते हैं यह देखें बहुत ही सिंपल सा मसाला म ब्लडर दाल दीचीगा इनको अच्छे से मिक्स कर लेगे ये दिखें तो अचुछ से मिक्स कर लेजिगा आफ इसमें मैं एक कप के लगबगा पानी के इस्तिमाल कर रही हूं अब इसमें मैं आइड करूँगी यहाँ पर नमक अपने टिश्क रोकाडिंगी डालेगा थोड़ा से डाल देंगे यहाँ पर आमचूर पॉडर आप इसके जगह चाट मसाला भी इस्तमाल करश रखते उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इनको अच्छे से मिक्स कर पाने में एक बॉल आने देना है यह जिए फ्रेंड पाने में एक बॉल आने लगा तो मैं आपे आलू के लच्छे डाल दूंगी आलू के लच्छे से पाने अच्छे से निचोड लीजीगा इसके बार इसमें लच्छे डालेगा यह दिखे मैंने आपे आलू के सभी लच् को बिल्कुल नहीं पकाना ही देखे मेरे लच्छे हलके से कोखो चुके मैं आपको दिखा रही है इस तरीके से लच्छे होने चाहिए तो यहां पे लच्छे बिल्कुल अच्छे से पकड़ कर रहा डिये तो आप इसमें एड़ करनेंगे आप एक कप लगबग गिहूं का कर लो वे देखे तो यहां पर पन बनोड़क यहां परफ्रेकT tip हुख टिया है झाहिए तो इसे कर नाच्छे का नेамиने पांच अच्छे से ठंड़ लिया था और यह दिए वह यहां को आपको अच्छे से से मजल चल करके तो ताकि जब हम व दोगों बढ़ा से स्मोध कर लिए आप छोटे-्छोटे से बॉल्स बना करके त्यार करूंगी नस्ते के लिए कुछ इस तरह किसे तो आप जैसा भी सेट यूइना चाहते उसी साथ से बना सकते अफसे बना सकते या फिर गोल जैसा ब बना के त्यार कर लोंगी अगर फ्रेंस बॉल्ट बनाते समय हाथों में बॉल्ट शिपक रहा हो तो थोड़ा सा ओल लगा लिजीगा तो बहुत अच्छे से इसके बॉल्स बन जाएंगे यह लिजी फ्रेंड तो आप इस नास्ते को थोड़ा सा एक्वल करने के लिए आप इस सबी बॉल्स को बना करके त्यार कर लिए अब हम चलते इन्हें फ्राइब करने के लिए तो मैंने आपे कड़ाएं में पहले से और गरम होने के लिए रख दिया था एक एक करके मैं आपे सबी बॉल्स को अच्छे से डाल दूँगी तो यह लिजी फ्रेंड मैंने आपे सब और नहीं करता नहीं ज्यादा ओली नास्ता होता है बहुत ही ज्यादा टेस्ट और हेल्दी नास्ता लगता है तो यह लीजे फ्रेंड यहां पर हमने इस नास्ति को फ्राई कर लिया है देख सकते हैं इस नास्ति का जो लुक है बहुत ही ज्यादा टेस्टर बहुत ही लगता है देख सकते हैं तो एक मैं आपको इसे तोड़ के दिखा रही हूं यह दिखी कितना ज्यादा क्रिस्प आप इसके आवाज भी सुन सकते हैं बहुत ही बढ़ी हासा इनास्ता बना हुआ है अगर आपको यह नए तरीके की नास्ते की अच्छी लगी हो तो प्लीज फी लगी है आपको